Hello everyone, my name is Hasan Ali and welcome to the2px. So आज की क्लास में हम देखने वाले हैं कि हम अपने water splash का बैकग्राउंड किस तरह से रिमूव करेंगे और ईजिली हम अपने किसी भी इमेजेस पे वो किस तरह से यूज़ करेंगे। तो बहुत इंटरेस्टिंग क्लास है, बिना किसी इंतजार के स्टार्ट करते हैं। अच्छा, ये इमेज मेरे पास यहाँ पर है, ठीक है। अब इस इमेज को हम यहाँ पर इस बॉटल के ऊपर लगाने वाले हैं, ठीक है। कुछ लोग ये कहेंगे कि आप इसको ईजिली मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, लेकिन मल्टीप्लाई करने से क्या हो रहा है कि उस स्प्लैश जो वाटर का कलर है वो हमारा मर रहा है, ठीक है। हम क्या करेंगे, इसको अंडू करते हैं। हम सबसे पहले क्या करते हैं, इस लेयर को कंट्रोल दबा के सिलेक्शन ले लेते हैं। तो क्या होगा, कंट्रोल दबाने के बाद इस लेयर पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो वो उसकी सिलेक्शन ले लेगा, ठीक है। सिलेक्शन लेने के बाद जस्ट आपने कंट्रोल सी करना है या कमांड सी करना है। अगर अब आप मैक यूज़र हैं तो आपने कंट्रोल सी कर लेना है। कंट्रोल सी करने के बाद इसकी डी सेलेक्ट कर देना है, कंट्रोल डी कर देना है, सिलेक्शन हटा जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, हमने इसको मास्क करना है। मास्क करने के बाद हम इस लेयर पे जाएंगे और ऑल्ट प्रेस करके इस पर क्लिक करेंगे, ठीक हो गया। ये वो हमारी लेयर वाइट हो जाएगी और यहाँ पर हम कंट्रोल we कर देंगे। क्या हुआ कि जो हमने वो जो इमेज कॉपी करी थी वो यहाँ पर उसके मास्क में पेस्ट हो गई, ठीक है। हम वापस डी सेलेक्ट कर देंगे, सिलेक्शन हटा देंगे और जो हमारी मास्क वाली लेयर है हम उसको इन्वर्स कर देंगे। इन्वर्स करने के लिए कंट्रोल आई हमने प्रेस कर दिया, ठीक है। कंट्रोल आई प्रेस करने के बाद हमारी इमेज ब्लैक एंड वाइट हो गई। अब हम वापस अपनी लेयर के ऊपर आएंगे। इस लेयर को मैंने सेलेक्ट किया। अभी भी आप देखेंगे कि यहाँ से इमेज क्रॉप हो रही है, तो हम यहाँ से इस इमेज को सेलेक्ट करके कंट्रोल बैक स्पेस दबाएंगे, ठीक है। कंट्रोल बैक स्पेस दबाने से क्या होगा कि वो हमारी इमेज वापस आ जाएगी, ठीक है। तो क्या हुआ कि अब ये हमारा स्प्लैश बड़ा ओरिजिनल कलर में हमारे पास आ गया, ठीक हो गया। उसी तरह से हम एक और स्प्लैश लेते हैं, हम ये वाला स्प्लैश यहाँ पे रखते हैं। हम इसके साथ भी सेम यही टेक्निक यूज़ करते हैं। कंट्रोल दबा के हमने लेयर पे क्लिक किया। लेयर पे क्लिक करने के बाद हमने इसको जस्ट कॉपी कर लिया और अपनी सिलेक्शन हटा दी कंट्रोल डी से, डी सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। हमने इसका मास्क लिया। मास्क लेने के बाद मास्क वाली लेयर पे हमने ऑप्शन प्रेस करके, मतलब ऑल्टर प्रेस करके सिर्फ क्लिक करना है, ठीक है। तो हमारी लेयर वाइट हो जाएगी और हमने वहाँ पर वो पेस्ट कर देना है कंट्रोल we से। वापस डी सेलेक्ट कर देंगे और मास्क को कर देंगे इन्वर्स कंट्रोल आई से। इन्वर्स करने के बाद हम अपनी लेयर को वापस सेलेक्ट करेंगे और वहाँ पर जाने के बाद इसको नीचे ले आते हैं, ठीक हो गया। इस तरह से क्या होगा कि आप अपनी इमेजेस में से वो कर सकते हैं। हमने मास्क को सिलेक्ट किया और जो हमारा स्प्लैश आगे की साइड आ रहा है हमने उसको रिमूव कर दिया। ब्रश का साइज छोटा किया, ठीक हो गया। तो ईजीली आपने इस टेक्निक से इसको रिमूव कर दिया। तो, तो कितना ईजीली आपने देखा कि हमने इसको जो है वो क्रॉप कर लिया इसके बैकग्राउंड को। और इस टेक्निक के थ्रू आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। किसी भी चीज़ में से इस तरह से background remove करना हो तो आप ईजिली इस मास्किंग के थ्रू, इस टेक्निक के थ्रू आप इसको रिमूव कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी अपकमिंग videos का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।